So in this video we will discuss about every shop manager feature and I will tell you how to compute your shop after the shop creation. What we will discuss in this video. इसमें मैं आपको बताऊँगा के आपने कौन कौन सी information इसी को disclose करनी है और कहां पर disclose करनी है आपको मैं इसी की subscription से बार में बताऊँगा और हर एक feature discuss करूँगा आपके साथ इसी shop manager का. How to compute your shop? Shop completion के लिए आपको जैसे के मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि आपने एक-एक information इसी में detail upload करनी है जो के आपको product आप लगा रहे होंगे, आप product जो list कर रहे होंगे उसके related आपने एक-एक information इसी पर upload करनी है कि यह product कैसे बनी है, इस tools के through बनी है और कौन से production partners थे आपके इस product को बनाने के लिए और every detail आप upload करेंगे इसी shop completion में, इसी सब्सक्रिप्शन, इसी सब्सक्रिप्शन दो तरह के होती है, इसी standards और इसी प्लस, इसी standards जब आप shop create करते हैं तो automatically subscribe हो जाती है इसी standards में आप different basic इसी tools इस्तमाल कर सकते हैं जो के इसी ads है, इसी pattern है और इसी shipping label है, इसी ads होती है कि आप अपनी product की आपनी shop की है जब आप advertisement करते हैं तो इसी के through होती है, तो उसको कहते है इसी ads और जो इसी pattern है वो है इसी की अपनी website जो के आप अपनी shop के नापर create कर सकते हैं, अब let's discuss इसी plus, इसी plus इसी प्लस आपको 10 dollars की subscribe करने पड़ती है जब आप इसी की shop create कर लेते हैं, इसी plus में आपको 15 free listing credits मिलते हैं every month, listing credits के होते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले तया था जैसा की आप इसी पर list करते हैं तो आपको 0.20 dollars चार्ज्छ करता है इसी पर list के. जब आप इसी plus का subscribe कर लेते हैं, तो इसी आपको 15 free listing credits नेता है, जो के तब तक चलेंगे तक आपको इसी listings के बारे में charge नहीं करेगा, listings की fees चार्ज नहीं करेगा, जब तक आपको 15 listing credits यूज करते हैं तो इसी आपको जब तक आपके फाइव क्रेडिक्स कॉंजूम नहीं हो जाएंगे आपको इसी एड़ुटाइजमेंट्स के चार्ज नहीं करेगा इसी प्लस के तरूँ आप इसी पैٹंट की डुमेन तो में क्रियेट कर सकते हैं अपने शॉप के नाम पर जब आप इसी पर सैलिंग कर रहते हैं आपकी प्रोडक्स आपकी लिस्तिंग्स जब आउट ओस डूप हो जाती हैं जब एस इसी आपको कभी नहीं पताता कि आपकी इस्टिंगs ये fazzillout हो चुकी हुए है लेकिन इसी फ्लसके थु आपको customers restore зак trade कि request कर सकते हैं आपकी listings page कर चुके जिसमें इसी'll lahat के त्रून अप advanced इसी शॉप कुस्माइजेशन भिण कर सकते हैं जिसमें यहां से आप अपनी शॉप को डिट कर सकते हैं और यहां से आप अपनी अपडेट्स भी चैक कर सकते हैं जिसमें के आपको बता लगेगा कि आपकी शॉप को कितने लोगों कितनी आपकी लेट्स सेल आगी है यहां आपके शॉप को किस ने रिवियू किया है तो लेक्स बसक्त डिसकस एबाऊ शॉप मैंजर कर सकते हैं जोडियों से आपको फ्रीट्रिक रिक्वाइड होते इसी शॉप को किस्टमाइस करने के लिए वो सब कुछ आपको इसी की शॉ Settings के बाद आप Influent Appearance पे जाएंगे इस शौक का बैनर आप यहां पर अपलोड करेंगे शौक बैनर के बाद आपको आपको सबसे पहले प्रसेसिंग टाइम शो होगा प्रसेसिंग टाइम में यह डिसक्स होता है कि आप जो प्रडुक्ट लिस्ट इवी आपने वह कितनी देर में बिना रहे हैं तो उसका जो इसके बाद आता है यहां पर पेमेंट ऑप्शन पेमेंट ऑप्शन यह जो जो लोग पाकिस्तान से इसका काउंट साइन अप करके बैठे हैं उनको सिर्फ पेपल शोगा क्योंकि बायर सिर्फ पेपल से और प्लेस कर सकते हैं इसी पर और जो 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 लोग उस लिस में कार्ड योज़ करके बैंक कार्ड योज़ कर के order price कर सकते हैं इसके बाद इने अग Hai here scheme is कि अब हर एक सेर्ट की अगर अनसे अधिट करना चाहते हैं उन पो आप यह से इडिक कर के यांपर but i created sprach ik्म करते हैं यहां कर सकते हैं कि आप आप Extenders except करते हैं आपको अगर रिटर्ण करनी है कोई आइटम आपको कितने दिनों में वहना के तो मिंख यहां को आईटम कर अखर jestem को अइटम कर नियुक्ठ कर Stitch करें तो आप यहां से finish या publish shop policies पर click करेंगे तो आपकी shop policies update हो जाएंगी shop policies को set up करने के बाद आपने step अगला अपनी shop completion का लेना है यादि कि आपने अपने shop को complete करने के लिए आप settings पर click करेंगे सबसे पहले और आप about your shop में जाएंगे about your shop में आने के बाद आपको shop members वो गए जैसे के यहाँ पर आपको सोब और होगा मोमद जुनेद का यानि यह जो शौप करियेट हूई है वह जूप का हुई है गर इसको हमने और और रोल आसएंड करना है तो हम एड़ा रोल पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर कोई भी रोलल असाइन कर सकते हैं मुद手 को अव मुश्मीड को अब जो मुद जुनेदर वो creator होना चाहिए जो के डाउनुर, यह अपने आप को रोल य। रूल सेन्न के अपने आपको रोड रूल करने के बाद आप बायो अपने डिसकार्पर आपकी एज की आप सब कुछ इस बायो वाल सेक्षिन में बिताएंगे। उसके बाद आपने अपनी प्रॉफायल प्रॉड प्रॉड करनी है हूं पर यहां पर चाके जो इसी पर जो भी आपका बायर है जो भी बायर है यहां फिर जो भी कस्मर है वो आपकी शोप में आपको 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 देख सके उसके बाद आपने स्टोरी पर क्लिक करने के बाद आपने स्टोरी हेडलाइन लिखनी है और स्टोरी लिखनी है अपनी स्टोरी में क्या लिखना ह इसी पर इसी शौक के साथ उसके बाद जब आप इसी शौक पर अपनी स्टोरी अफ्लोड कर लेते हैं उसके बाद आप नीचे स्वाइब करेंगे तो आप वीडियो में आएंगे शौक वीडियो में आपने अपने प्रोडक्शन की वीडियो अफ्लोड करनी है प्रोडक्शन की video बनाते हैं उसके बाद आप वो वडियो बैनने के बाद यहाँ पर add वीडियो पे klike पर वीडियो करते हैं अपनी kisye shop पर करने के बाद आप so photos में इसकीolare जो अमनी विस्तव करने के लिए आप पने अपलोड करनी हैं ताकर आप आपने ओप्लोड कर नी है कि हमारा स्टॉक है यहाँ पर अपना स्टॉक रखते हैं जब यह सब कुछ आप अफलोड कर लेंगे जब आप विडियो अप्लोड कर देंगे जब आप अपदेट कर देंगे उसके बाद आप ने सेफ पर क्लिक करना है सेफ पर क्लिक करने के बाद आपकी it aid persa shop create हो जाती है यारे कि आपकी it ।집प परसेट यहां को एक leisure परक्रणे करींगे production भार क्रिंगे हमें production अगर कोई हमें production में हमारी कोई अगर है तो हम उस production पाटनर को हम अपनी शॉप में अड़ करेंगे about your shop session को complete करने के बाद आप settings पर click करेंगे और आपने production partners में जाना है जोगा जहां पर आप उसकी डिटेयर करेंगे प्रोडक्शन पार्टन में आप उनका नेम लिखेंगे जैसे कि मैं अली लिख देता हूं उसके बाद अगर मैं पाकिस्तान से सैलिंग कर रहा हूं तो मैं उस जोंसी सीटी से मैंने अगर चौक क्रियेट किये तो उस सीटी का मै नाम लिखेंगे जैसे कि मैं लहूर लिख देता हूं यह एड़ करने के बाद मैं अबाउट प्रोडक्शन पार्टन में एड़ करूंगा कि वह कैसे आपकी है कैसे वह आपका पार्टनर है किस तरह वह आपको मिला है कि आपने 500-600 words की आपने यहां पर उसके बारे में अब आपने यहां पर आपको सूटेवल लगे आपने वह अंसर स्लेक्ट कर लेना है यह सारे अंसर स्लेक्ट करने के बाद आपने सेफ पार्टनर पर क्लिक करना है और आपकी यह सेफ करने के बाद आपकी शॉप बिल्कुल कम्प्लीट हो जाती है इसके बाद आप लिस्ट सबिए सिपएंज भी पर स्टैच में या उड़ा होता है सटैच में विलिड़्स वजिश कि आप ऊपडेट अपडेट आप पर वहाऊन के पर उस्केवाइर आप यहां से अपने ऑडर भी देख सकते हैं लिस्टिंग्स आपकी एक्टिव लिस्टिंग्स कितनी है एक्सपाइड कितनी है और सौल्ड आूट कितनी है उसके बाद रीसेंट अक्टिविटी में आपको शोगा कि आपकी शॉप में लेटेस्ट क्या हुआ है अगर कोई आपको फेवरेट करता है तो आपको यहां पर शोगा डैशबोर के बाद हम आते हैं लिस्टिंग्स में लिस्टिंग्स के बारे में लिस्टिंग्स से टैब में आप अपनी लिस्टिंग्स देख सकते हैं कि अब तक आपने कौन कों से लिस्टिंग्स की नहीं है उसके है कि अगर आप पर्स करें तो आप पर्स का एक सेक्शन मिलाएंगे अगर आप कार्ड होल्डर सेल करें तो आप कार्ड होल्डर का एक सेक्शन मिलाएंगे तो आप यहां से सेक्शन भी डिट कर सकते हैं प्राइसिस भी डिट कर सकते हैं लेकिन अगर वह प्राइसिस अगर व open करने पड़ेंगे अगर आप stat के feature को allow करते हो तो आप यहां से देख सकते हैं कि आपकी इस listing पर कितने visits है favorites हैं या आपने कितनी sales की हैं कितने renews हैं और कितने आपने इस revenue निकाला इस एक listing से अब discuss करते हैं messages वाले tab के बारे में में आपने सारे messages रेड़ कर सकते हैं inbox, sent, all, unread, or spam में जो से आपके messages पर रहते हैं और recycle bin में जो आप messages रेड़ करते हैं वह रिसाइकल बिन में आपको मिलेंगे messages के बाद हम discuss करते हैं order वाले tab के बारे में, order वाले tab में आप देख सकते हैं जब भी आपको कोई order आएगा या जब भी आपने किसी order के order में से कोई information fetch करनी होती है यह जब आपका processing time complete हो जाता है तो आप order and delivery वाले tab में उस order को process करते हैं order को process करने का मतलब है कैम आपको कोई order आजाता है आप ने उसका processing time complete karna के बाद जिव आप आपने उस order को इटC करना है जर आपने बाइर को बताना है कि यह मैने आपका order process कर दी है तो आपने order को select करने के बाद mark as complete करना है जो आपके Orders Complete नहीं होते हैं वह आप कुम्पेटिटिडूब्य टैप पर के करके एक उन ओडर को परसेस कर सकते हैं याने कि अगर आपने कोई order हिस्टिट करनी ये तो आप परसेस कर सकते हैं अगर कोई order को भी आपका process कर लिया वह आपने उस order को Mark as Complete कर देते हैं तो आप उस order को completed वारे टैब में चेक कर सकते हैं Stats वारे टैब में आपको शोगा कि आपकी listings पे views ये visits किस date पे कितने है थे जैसे कि अगर आप यहां पर 28 July पर आप cursor move पेरेंगे तो आपको पता लगे कि यहां पर कितने visits हैं 5 July को कितने visits थे 13 July को कितने visits हैं यानि कि आपको पूरा graph यहां पर यहां पर यह तो एक new account है इस वह से आपको कोई graph शोग नहीं हो रहा लेकिन जब यह account running में आ जाएगा जब यह account processing में आ जाएगा तो आपको यहां पर एक graph शोगा कि इस date को इस listings पर यहां इस job में कितने हमें visits रिसीव हुए थे कितने views आये थे अब हम बात करते हैं एक finances वाले टैब के बारे में finances वाले टैब में जब आते हैं तो आपको दो options शोग होती हैं आपर payment account और payment settings जब आप payment account पर select जब आप payment account को select करते हैं तो आपको यह वाला टैब शोगा यह वाले टैब में आपको शोग होता है कि आपने कितने आपके पास पैसे इस वाले अकाउंट में पढ़े हुए हैं आपने कितने पैसे इसी को pay करने हैं यहां फिर आपको आपका current balance कितना है जब आपको कोई order आ अगर show हो रहा है तो आप available तो आप उसको withdraw नहीं कर सकते जब तक वह available for deposit में होता जब एक दिन गुजरता है तो यहां से amount move करके available for deposit में आ जाती है available for deposit में जब आ जाती है तो आप नीचे एक line शू होना शूरू हो जाती है जिसमें लिखा होता है requested now जब आप requested now पर click करते हैं वह amount आपके account में withdraw हो जाती है यहां पर आप अपनी listings के अपने orders की statements कर सकते हैं जैसा कि मुझे यहां पर show हो रहा है कि ITC ने मेरे उपर balance डाला वहा है 0.40 USD का जैने कि मैंने ITC को 0.40 USD पे करने है कि जब मैंने ITC की shock stock की थी तब मैं दो listings की थी उन दोनों listings की मुझे fees यहां प करते हैं तो आप अपनी monthly statements देख सकते हैं कि आपकी total sales and credits कितने हैं आपको fees कितनी चार्ज हुआ है इसके नीचे आप देखते हैं कि आपको total monthly statements अगर आप निकारना जाते हैं जैसे कि आप January, February, March के अगर आप statement देखना चाहते हैं तो आप see all monthly statements पर click करेंगे. Finances के बाद अगला tab है आपका marketing मार्केटिंग में आप देख सकते हैं कि search analytics, itsy ads, sales and profits, social media and custom web address, search analytics में आप देखते हैं कि आपकी जो listings के लिए जो search analytics हैं जो के आपके keywords जो के बहुत अच्छे चल रहे हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं उसके बाद जो के itsy ads है, itsy ads में आप आप देख सकते हैं कि आपने itsy ads पर कितने आपको चार्ज हो हैं, आपको itsy ads कहां से ओन करनी है, कैसे ओन करनी है, और आपने कितना उसका budget रखना है itsy ads का और वो सब कुछ आप itsy ads पर click करने के बाद आप यहां से कर सकते हैं, sales and coppers में आप देख सकते हैं कि आप आपने आगे शो होता है social media, social media भी आप itsy पर attach कर सकते हैं, marketing के बाद integrations के tab आता है, integrations होती है third party apps जो के आप अपनी shop के साथ integrate करते हैं, attach करते हैं, जब आप itsy shop के साथ वो attach करते हैं, तो उसमें आप कोई भी अपनी itsy shop के अगर आपने SEO करवानी है, किसी third party app के थूरू तो वो आप itsy shop के साथ कुस third party app को attach करके SEO करवा सकते हैं, यानि कि जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे e-rank itsy SEO यह बिल्कुल free integration है, जो के आपकी distance के SEO के बारे में पताहेगी कि आपको कौन सी listings को कैसे optimize करना है, उसके बाद आप integrations के थूरू आप अपनी finances को deal कर सकते हैं, और आप अ अगर third parties को अगर आप itsy के साथ attach करना जाते हैं, तो आप integrations में आके करेंगे, अगर आपने already कोई attach करनी है, तो आप manage में जाएंगे, तो आपको जितनी भी आपने integrations आपने itsy shop के साथ attach की हैं, वो आपको यहाँ पर मिलेंगी, तो खैर यह था एक shop manager की feature का briefly introduction, जो के आपको shop की customization में आपके काम आएंगे, अब next वीडियो में मैं आपको itsy की listings के बारे में तरहूँगा कि आप itsy की listings कैसे कर सकते हैं, so मिलते हैं next वीडियो में, अलाहाफिस